हेलो मित्रों जैमातादी मत्रों पिशले कई दिनों से आपके जीबन में बहुत बड़ी संकटे आ रही हैं आप कितना भी मेहनत करके पैसे कमाते हैं परंटु Allah आपके घर में पैसे नहीं टिक रहे हैं तो दोस्तों ऐसे में आप लोगों काफी प्रिस्तान और काफी फ्रस्टेट हो चुके हैं परंतो दोस्तों आपको जीबर में भगवान स्रीहरी विश्नु जी की किरिपा से और भगवान स्थानिदेव जी की किरिपा से बहुत पड़ा परदान मिल्ले वाला है जी हाँ ऐसा समय सबको प्राप्त नहीं होता है बड़े ही नसीव वालों को ऐसा भागे साली दिन देखने को मिलता है जी हाँ दोस्तों हम अगले 24 घंटों के अंदर आपके घर में परिवार में खुसियों का कोई ठिकाना नहीं रहेगा यह खुसकवरी आपके नीद और चैन उड़ा देगी और खास बात यह है कि हमारा बात कभी गलत नहीं होता बस इतना ही है कि वीडियो को सच्चे मन से लाइक करिएगा और अंदर तक इस वीडियो को देखिएगा वीडियो सुरू करने से पहले हम महत्मून बात आप सभी से कहना चाहेंगे कि हम आप सभी के लिए अच्छी जानकारी के लिए दिनरात मेहनत करते हैं आपके दिन्चरिया और आपके ग्रह गोशर में क्या-क्या परिवर्तन हो रहे हैं इस विसे में हम दिनरात मेहनत करके आपके बिसे में चर्चा करते हैं तो इसलिए आपसे बहुत इच्छानवीन करने के बाद आप सभी के सामने यह जानकारी लाते हैं जुटाते हैं लाते हैं तो आपसे बस इतना ही चाहिए कि आप चैनल को सस्क्राइब कर लिजेगा और हमारे चैनल से जुड़ जाईगा आपको एक भी पैसा इसके लिए किसी को देना नहीं है, आप सभी से हमारा हाथ जोड़ कर प्रात्ना है, अगर आप हमारी भामना को समझ लेंगे, उमीद करते हैं कि आप हमारी भामना को जरूर समझेंगे, और हमारे चैनल को सस्क्राइब कर लेंगे, जी हां दोस्तों, हम आ रुकाउटों के समधान में आपको जानना बेहदी अवसक है दोस्तों हम सभी को बता दे कि आप अपने जीवन काल में सुक का कोई फल अब तक नहीं देखे हैं, सुक का कोई भी फल आपको अभी तक महसूस ही नहीं हुआ है, दोस्तों जो पैसा कमाते हैं इधर से आता है और दूसरी तुरत नई प्रसानी खड़ी हो जाती है अभी तक आपके जीवन काल में कई समसाएं आपके उकसर पर आ बैठी है अपने जीवन काल में आप कभी भी दिल से खुसी नहीं हो पाए हैं साथ ही साथ लोग भी आपको प्रसान करते हैं आपके भावनाओं के कदर नहीं करते हैं जो बात आप कहना चाते हैं लोगों से उनकी लोग भी आपके खिलियां उड़ा देते हैं मजाक बना देते हैं दोस्तों आपके जीवन काल में बहुत सारे ऐसे दिन आये हैं जिनमें आप अपने आस्वों को लेकर बैठे हैं फिर भी आप अपने दिल का हाल किसी को नहीं बता पाए हैं दोस्तों हम आपको बता दें कि आज की इस वीडियो को आप शुरू से लेकर अंद तक देखेंगे यह वीडियो आपके जीवन काल की एक एक प्रिसानी को जड़ से खत्म न कर दे तो फिर कहना दोस्तों आज के इस वीडियो को आप शुरू से लेकर अंद तक जरूर देखिएगा आप पैस्षा से जुड़ी परिसानीं उसे घिरे हैं चाहे आप किसी मुश्किल में हैं तो दोस्तों उन सभी से आपको जड़ से खत्म कर देगा फिर दोस्तों आप कहिएगा कि आज हमने इस वीडियो को देखकर बहुत अच्छी जानकारी प्राप्त कर ली दोस्तों आज जो है हम बहुत ही अच्छी जानकारी आपको देने वाले हैं तो दोस्तों सबसे पहले आप वीडियो को अंध तक जरूर देखेगा और इस वीडियो को पूरा देखें भूलकर भी इसको छोड़े ना आपके जीवन का सवाल आपके जीवन काल में जो परिसानिया कई वर्षों से चली आ रही है उन सभी परिसानियों का समधान आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं और दोस्तों आपके परिसानी 100% समाप्त हो जाएगी जड़ से खत्म हो जाएगी इस बात का हम दावा करते हैं तो चलिए दोस्तों वीडियो की सुरुआत करते हैं लेकिन उससे पहले मादुरुगा के सच्चे भक्त कमेंट बॉक्स में पूरे भक्ती भाव से माता को याद क करते हुए जै मादुरुगे अवज से लिखें दोस्तों याद रखें जिनके साथ मादुरुगा माता दुरुगा होती है उनका कोई बाल भीवाका नहीं कर सकता है तो दोस्तों इसलिए आप लोगों से जो मैं बात बताने जा रहा हूं उससे आप गौर से देखिएगा द लेकिन दोस्तों यह तो बात है दुस्मनों की जो बाहर की है लेकिन उन दुस्मनों का क्या जो आपके अपने आपके घर में बैठे हैं आपके नजदीक बैठे हैं जो आपको चैन से जीने नहीं देना चाते हैं जी हाँ दोस्तों आपको सुनकर बहुत ही असर्य होगा लेकिन आपके आजपास ही कई ऐसे लोग हैं जो आपको हर किसी भी खुश नहीं देखना चाते आपके खिलाप सडियंतर रशते हैं आपको नीचा दिखाने का प्रियास करते हैं चिकनी चुपड़ी बाते करते हैं बहुत ही आपका आपके मुह पर बहुत ही बढ़ाई करते हैं आपके भलाई के बारे में कहते हैं लेकिन अंदर ही अंदर आपके लिए मन में भी स्खोल कर बैठे हुए हैं दोस्तों हम आपको बता दें कि ऐसे दुस्मन बहुत ही खातरनाक होते हैं जो छुपे रहते हैं और वो अपने सगे बनकर हमारे नजदीक रहते हैं। इससे आपको साफधान रहने की बहुत आविश्यकता है। दोस्तों हम आपको बता दें कि आप बड़ी ही संतोसी प्रविर्ति के इंसान हैं। यदि आपको अपने जीवन में कुछ बड़ा नहीं छोटा मोटा भी मिल गया तब भी आप अपने जैसे तेसे अपना गुजारा कर लेते हैं। आपके कदर आज तक किसी ने नहीं की है। जैसा आप दिल से बहुत ही बड़ी ही प्रेमी सभाव के इंसान हैं। वैसे आपको कभी भी इज़त और सम्मान नहीं मिल पाया है। दिखावे के तोर पर आपको बाहर-बाहर से तो सम्मान देते हैं। लेकिन अंदर ही अंदर उन लोग आपके खिलाप बहुत विस्पाल कर बैठे हैं। जी हाँ दोस्तों आपकी कदर भूल नहीं पाई है। और आस्टर की बात तो यह है कि जिन लोगों ने जिन के लिए आपने अपने सब कुछ निचावर कर दिया। अपने पास कुछ भी नहीं रखा। यहां तक कि आप हमेशा उनकी भलाई के बारे में सोचते रहे। लेकिन उन लोगों ने जो है वह कभी भी आपकी फिलिंग्स को आपकी भावनाओं की कदर नहीं की लेकिन दोस्तों हम आपको बता दें कि हर इंसान की सक्ती की सीमा होती है। फिर भी आपकी रासी वाले जातक इतने सहन सक्ति होते हैं और आपकी सहन सक्ति अपार होती हैं। आत्मिंधर बनने का खियाल रखती हैं और सपने में भी देखते हैं इसी की वज़ह से आप कई सारे ऐसे भी कारी करते हैं जिनमें आपको प्रशाने भी होती है लेकिन बहुते जल्द बहुत बड़ी काम्यावी भी मिलती हैं दोस्तों बहुत बड़ी काम्याभी वी आपको बहुत जल्दी हांसिल होने जा रही हैं जी हाँ दोस्तों आपकी राशी के जात्तक को एक बहुत बड़ी खुबी है यह उसे हल्हाल में जानना होता है क्या है खुबी तो आप जरूर वीडियो को देखेगा जब आप बिल्कुल भी मदद करने की इस्तिती में नहीं थे और उसके बाद भी आप खुद बहुत प्रिस्तान हुए लेकिन फिर भी आप अपनों की मदद करने के लिए जरूर सामने आए और दूसरों की मदद करने के लिए आप कभी भी पीछे नहीं हटे दोस्तों यह सबसे अच्छी बात है हम कह रहे हैं कि आप ऐसा करें कोई समस्चा लही है लेकिन अक्सर ऐसा देखा गया है कि आप की रासी के जातक हमेशा दूसरों की मदद करने के चकर में अपना बहुत बड़ा नुकसान करते हैं अपने जीवन में कहीं पीछे चूट जाते हैं दूसरों को आगे बढ़ा देते हैं इस शकर में आप कई चीजे से दूरी बना लेते हैं यूं कहें कि सफलता से और पीछे चूट जाते हैं दोस्तों इन सब बातों में एक और बात बहुत ही खतरनाक है कि आपका भूलापन कई साथी कई साथी लोग लाब भी ले जाते हैं जी हां दोस्तों आपने ये महसूस किया होगा कि कई बार बड़े ही चालाके के साथ बदमासी के साथ आपकी भावनाओं का लाब ले लेते हैं और बाद में आप ठगा हुआ महसूस करते हैं तो आपको हम बता दें कि आपको सतर्ग होने की अब समय आ चुका है सतर्ग आप होने के लिए अब हो जाएं अब समखलने के लिए आप तयार हो जाएं यदि अपने अब सतर्गता नहीं बरती तो आप जीबन में बहुत बड़े गड़े में गिरने जा रहे हैं जिहां दोस्तों अब आपको अपना भोलापन त्याग ना होगा दुनिया इतनी सीधी नी सच्ची नहीं है जितनी आप इसे मान कर चलते हैं जिहां दोस्तों हम आपको थोड़ा सकत रवया अपनाना अब आपको सकत रवया अपनाना ही पड़ेगा दोस्तों अब आपके मन में एक संकल्प करना होगा यह आपको बताना चाहेंगे कि यह संकल्प जो है आपको अपने अंदर से लाना होगा अब आप दूसरों को किसी भी हाल में अपना उसे जो लाब जो है आपसे ले जाते हैं उसे नहीं देना है दोस्तों हम आपसे कहते हैं आप सच्चे दिल से अपने हिर्दे पर हाथ रख कर बताईए हम जो बात कर रहे हैं वह बात अभी तक सच है कि नहीं आपके साथ ये सारी के सारी बाते होती है या नहीं जरूर बताईएगा कि मैं ऐसे ही बोल रहा हूं जरूर बताईएगा कि ये सारी के सारी बाते जो मैंने आपको बताई वा सही है या नहीं आपके साथ ये आए दिन एक दिन की बात नहीं है ये आए दिन आपके साथ होती ही रहती हैं दोस्तों हम आपसे कहते हैं कि आप सच्चे हिर्दे से अपने दिल पर हाथ रख कर बताईए कि जो मैं बता रहा हूँ वो बाते आपके साथ सही हो रही है या ने यदि हो रही है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अवज से बताईएगा हमें आपके जबाव का इंतिजार रहेगा तो दोस्तों अब हम आपसे बता दें कि आपको अपने मन में संकल्प करना है कि अब आपको ऐसे लोगों से दूरी बनानी है इन लोगों को शवक्षी खाना है और इन लोगों को वह करकर दिखाना है जो उन्होंने सपने में भी नहीं सोचा था मैं दोस्त उस नजरिय की बात कर रहा हूँ आपको अब राजा वाली प्रविर्ती पर जाना होगा अब आपका अच्छा समय आ चुका है अब आपके ग्रहों के चाल बहुती सुन्दर हो चुकी है और आपके अनुकूल हो चुकी है जी हाँ दोस्तों लेकिन इसके लिए आपको सावधान रहने की आवस्यकता है वरना हर बार की तरह आप फिर से वही गलती करेंगे तो हर आप हार जाएंगे और आप सफलता को हासिल करने से फिर पीछे चूट जाएंगे या कोई छोटी मोटी सफलता हासिल करने के बाद आपको फिर से असफलता की और कदम बढ़ा देंगे इसलिए यहाँ दोस्तों आपका बहुत ही दिल बढ़ा है हम जानते हैं यह तो जबाब कामियाब होना सुरू होंगे आपके जीबन में खुसियाली आएंगी आप फिर से नएने लोग आपसे जुड़ेंगे फिर से नएने लोग आपसे जुड़ने का परियास करेंगे जिनोंने भी आपको दोखा दिया है जिनोंने भी आपके कदर नहीं की है आपका सम्मान नहीं किया आपके इज़त नहीं किया ऐसे लोग भी आपसे फिर से जुड़ने का प्रियास करेंगे आपसे माफी मांग लेंगे आपसे फ्रेम पुर्ण वरताप कर लेंगे लेकिन वह सब नकली होगा आपको याद रखना होगा आपको उन्हें किसी भी हालत में माफ नहीं करना है वरना आप भे फिर से मुसीबत में फड़ जाएंगे तो दोस्तों आब आपको बता दें कि अब आपका मान सम्मान कब वापस आएगा और अब आपके सफलता फिर से कैसे फ्राप्त होगी तो आपको बता दें कि इस कल्यूग में सनी देप न्याय के देवता रहते हैं कर्म के देवता कह जाते हैं और सनी देप की आपके उपर पूरी द्रिष्टी है पूरी कृपा है क्योंकि अब आप जानते हैं कि ग्रहों की चाल के मुताविक सनिदेव अभिवेक्ती अवस्ता में हैं और इस वज़ा से आपके उपर सनी की क्रिपा बनी हुई है सनी आपके उपर बहुती क्रिपद्रिष्टी बनाए हुए हैं इस समय आपको बड़े ही संभल कर चलना है सनी देव जी की क्रिपा आप लोगों पर हैं जिससे कि आपके जीवन में खुसियां बरसेंगी धन लाब होगा लेकिन आपको कोई भी गलती करने की गुंजाइस अपने जीवन में नहीं रखनी है याद रखनीएगा दोस्तों भगवान सनी देव नयाय के देवता है जदि आपने एक भी गलती भूल से कर दी तो सनी देव भगवान सनी देव आपको उसकी भी सद्धा अवस्य देंगे आपको माफी नहीं मिलेगी तो आपको बहुत ही फोकस के साथ आप लोगों को जो है इस समय गलती बिल्कुल भी नहीं करनी है अब हम आपको बता रहे हैं कि आप लोगों की अच्छी समय शुरुवात होने जा रही है कल्यूक की त्रिवता स्वेंग भगवान सनी देव पहराज ने अपने हाथ में पकड़ ली है और सनी देव अब आपके साथ आपकी खुसियां अब आपके इंतजार कर रही है जी हाँ दोस्तों जिन लोगों ने आपके साथ बुराई की हैं उनका एक एक करगे भगवान सनी देव स्वेंग दंडे देंगे भी और अपने कर्मों का फल भी आपको उन्हें खुद ही उन्हें भगतना होगा तो दोस्तों याद रखेगा समय बदल रहा है लोग भी बदलेंगे और जीवन में परिसानियां चल रही हैं वो भी दूर होंगी और आपके जीवन में बहुत बड़ा परिवर्तन होने वाला है और अब आपको अंगली वीडियो में हम बताएंगे कैसे आप अपने जीवन की परिसानियों को दूर करेंगे कैसे अपने जीवन में सफलता को हासिल करेंगे यह वीडियो बहुत लंबी हो चुकी है तो इस वीडियो को हम यहीं पर समाप्ट करेंगे आपका दिन बहतर बने आप हमारे साथ जुड़ जाएए आपके जीवन की प्रसानी को जड़ से खत्म करने की कैरेंटी हमारी है इसलिए आप हमारे साथ जुड़े हैं यहां तक आईगी या मैं आई बटन में डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा उस वीडियो को भी जरूर देखेगा उस वीडियो को आप देखेंगे तो आपके जीवन की प्रसानी भी जड़ से समाप तो हो जाएगी तो दोस्तों उमीद करता हूँ आज की जानकारी आपके लिए